बड़ी खबर जो है वो राजौरी से आ रही है, जहां से बताया जा रहा है कि GMC Rajouri की एक ओटी टेक्नीशियन जो है उन्हें रेस्टिकेट कर दिया गया है, यानी कि उन्हें नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। और वजह यह है कि जिस तरह से जब रविवार को भारत और Pakistan का मैच हुआ था और जिस तरह से Pakistan के स्लोगन, Pakistan के झंडे और स्टेटस जो है वो भारत में अलग अलग जगहों पर जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं उनके द्वारा लगाए गए थे, उसके बाद से ही एक्शन लिया जा रहा है। कश्मीर में भी एक्शन लिया गया, उसके बाद सांबा में भी एक्शन लिया गया। कल जिस तरह से देखा गया था कि एक उदयपुर की बात की गई थी, वहाँ की एक टीचर को भी उनके स्कूल वालों ने निकाल दिया और उसके बाद उस पर पुलिस का भी एक्शन आया। और फिर देखा गया था कि एक और जगह पर इस तरह का एक्शन जो है वो लिया गया था, जहाँ कश्मीर के जो तीन लड़के हैं जो पढ़ाई कर रहे थे बाहर, इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे थे और उनके द्वारा भी जो है इस तरह की हरकत की गई थी, जिसके बाद उन्हें कॉलेज ने भी सस्पेंड कर दिया और उन पर भी पुलिस द्वारा एक्शन लिया गया। और अभी बड़ी खबर जो है वो राजौरी से आ रही है। बताया जा रहा है कि राजौरी में जो ओटी टेक्नीशियंस है, जिनका नाम साफिया मजीद बताया जा रहा है कि वो government medical college Rajouri Rajouri में काम कर रही थी और उनके द्वारा भी व्हाट्सएप स्टेटस जो है उस पर जो Pakistan की विक्ट्री की सेलिब्रेशन जो है उस तरह की तस्वीरें जो है वो लगाई गई थी। और जैसे ही ये मामला सामने आया और अब बताया जा रहा है कि जीएमसी की जो राजौरी की प्रिंसिपल है उनके द्वारा उन्हें टर्मिनेट कर दिया गया है, यानी सीधे तौर पर उन्हें नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। एक बड़ी खबर जो है वो राजौरी से आ रही है। अब जिस तरह से देखा जा रहा है कि जिस एंटी इंडियन स्लोगन्स या Pakistan की वाह वाह वाले जो तस्वीरें सामने आ रही थी, आतिशबाजी जो है वो भी कई जगहों पर देखी गई और उसके बाद से ही पूरे देश में देखा जा रहा है कि लोगों द्वारा काफ़ी ज़्यादा रोष जो था इन चीज़ों पर देखा जा रहा था कि लोग यहाँ पर रह रहे हैं, लेकिन जो विचारधारा उनके मन में चल रही है, लोगों के मन में, वो देश के खिलाफ है, वो Pakistan से मिली हुई है और Pakistan की ही जो जीवे जीवे के लगातार जो है उनकी तरफ से नारे लगा रहे थे और लगातार इस तरह के एक्शन जो है वो लिए जा रहे हैं। जिस तरह से कल भी कश्मीर के तीन युवाओं को जो बाहर इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे थे उस कॉलेज से उन्हें सस्पेंड कर दिया गया और अब ये भी बताया जा रहा है कि उन उन पर जो है एफआईआर भी लगा दी गई है वहाँ की पुलिस द्वारा, क्योंकि कुछ स्थानीय लोगों द्वारा, कुछ बीजेपी के वहाँ के वर्कर थे, उन्होंने इसकी शिकायत पुलिस में की थी और उसके बाद उन पर एफआईआर लगा दी गई। और अभी देखा जा रहा है कि कल भी एक वीडियो हमने पहले सुबह के वक्त आपको दिखाई थी कि एक उदयपुर की टीचर थी, उसने भी व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाया था Pakistan की विक्ट्री का और उसने कुछ जो चैट थी उसकी वो भी सामने आई थी, जिसमें उससे पूछा गया था कि आप क्या Pakistan के साथ हैं, उनकी जीत के साथ है, तो उसने लिखा था कि यस। जिसके बाद वो चीट भी जो उन्होंने चैट की थी वो भी लीक हुई थी और वो सारी खबरें जो है वो बाहर आ चुकी थी। और जब लोगों को इसकी बात चली, पता चली, तो उन्होंने भी इसकी शिकायत जो है पहले तो स्कूल प्रशासन को की और स्कूल ने उसे रेस्टिकेट कर दिया। उसके बाद जब पुलिस को इसकी जानकारी दी गई तो पुलिस ने भी इस पर कार्रवाई की। हालांकि उसके बाद उस महिला द्वारा जो है एक वीडियो जारी कर माफ़ी भी मांगी गई कि मैंने ये कि डेलिबरेटली नहीं किया, ये एक मजाक था और एक मजाक के तौर पे ही मैंने इस तरह का जो स्टेटस लगाया और जो चैट की वो सिर्फ एक मजाक था, इस तरह की उसने माफ़ी भी मांगी थी। हालांकि अब उस पर कार्रवाई जो है वो इन्वेस्टिगेशन भी की जा रही है और कार्रवाई भी हो रही है। लेकिन अब जिस तरह से देखा जा रहा है कि राजौरी में भी ये जो मामला सामने आया था, हालांकि इसकी खबर अभी तक सामने नहीं आई थी, लेकिन जिस तरह से ये लेटर सामने आया है, ये गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज राजौरी का लेटर है, जिसमें सीधे तौर पर यह लिखा गया है कि termination of services of Miss Safia Majeed OT technicians engaged on academic arrangement basic basis under SRO 24 now read as। उसके बाद सीधे तौर पर पूरा एक लेटर लिखा हुआ है जिसमें बता दिया गया है कि उन्हें रेस्टिकेट किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने भी Pakistan की जीत को लेकर जो है व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाया था और सेलिब्रेशन की जो है वो उनकी तरफ से बात कही गई थी और उसके बाद ही इस तरह का एक्शन जो है वो अब सामने आया है। और GMC Rajouri के जो प्रिंसिपल हैं उन्होंने सीधे तौर पर, जो प्रिंसिपल है GMC Rajouri के डॉक्टर ब्रिज मोहन उनका नाम है, उनके द्वारा उन्हें जो है फ़िलहाल वहाँ से टर्मिनेट कर दिया गया है। एक बड़ी कार्रवाई लगातार जारी है और आज भी देखा जाए तो राजौरी में भी एक बड़ा मामला सामने आया था जिसके बाद वहाँ की टेक्नीशियन जो है उन्हें टर्मिनेट कर दिया गया है। और सीधे तौर पर इसमें लिखा भी हुआ है कि ये जो चीज़ें हैं विद इफेक्ट फ्रॉम इक्कीस, यानी कि 21 तारीख, 5 दिन हो गए हैं, casual leave for 5 days and also fair to join her duties on expiry of said leave. सीधे तौर पर अब उन्हें टर्मिनेट कर दिया गया है। देखा जाएगा कि उनकी तरफ से अब क्या बात कही जाती है, जो वहाँ की ओटी टेक्नीशियंस हैं क्या वो कहती हैं, अपनी तरफ से वो क्या दलील देती है, क्योंकि अगर उन्होंने व्हाट्सएप स्टेटस लगाया था तो क्यों लगाया था, अगर वो Pakistan की विक्ट्री की जीत की खुशी मना रही थी तो क्यों खुशी मना रही थी, उनके अंदर क्या था, उनका जज्बा क्या था Pakistan को लेकर। अब उसकी क्या देखा जाए कि उनकी तरफ से क्या दलील दी जाती है, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन का मैटर तो ये रहता ही रहता है, पुलिस भी इसकी तह-, तहकीकात करेगी और जानने की कोशिश करेगी आखिर मामला पूरा है क्या है। लेकिन सीधे तौर पर GMC Rajouri जो है उनकी जो उनकी तरफ से तो इन इनको टर्मिनेट कर दिया गया है। आप देखेंगे आगे इस मामले में और कौन लोग जो हैं वो जुड़े सामने आते हैं, लेकिन सीधे तौर पर एक बात तो क्लियर हो चुकी है, जहां पर भी anti Indian, anti Indian slogan और Pakistan की वाहवाही वाले अगर नारे लगाए जाएंगे तो उनको बख्शा नहीं जाएगा। सीधा संदेश जो है वो दे दिया गया है। जिस तरह से कश्मीर में सबसे पहले आतिशबाजी की चीज़ें सामने आई थी, वहाँ पर Pakistan के स्लोगन भी लगाए गए थे और जो मेडिकल स्टूडेंट श्रीनगर में पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे वो स्किम्स सोरा की बात की जाए या फिर GMC करण नगर जो है वहाँ की बात की जाए, उनके स्टूडेंट ने जब Pakistan मैच जीत गया था उसके बाद सेलिब्रेशन भी की और Pakistan जीवे जीवे के नारे भी लगाए थे। और उसके बाद ये देखा जा रहा था कि क्या एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से उन पर एक्शन लिया जाता है और एक्शन भी लिया गया, क्योंकि कुछ स्टूडेंट वो भी थे जो इसकी शिकायत उन्होंने पुलिस को भी की और वहाँ जो स्थानीय लोग थे उनसे भी की थी। हालांकि पुलिस द्वारा एक्शन लिया गया और उन पर एफआईआर भी की गई थी। लेकिन इसके बाद ये मामला भी सामने आया कि कुछ यूएलएफ नाम की एक संगठन है, आतंकवादी संगठन है एक और, जो जिन्होंने, जिनकी तरफ से उन लोगों को धमकियां दी गई जिन्होंने इस चीज़ की शिकायत जो है वो स्थानीय पुलिस स्टेशन में की थी। उनका तरफ से कहना था कि अगर आप इस इस तरह की शिकायतें कर, करेंगे तो हम आप पर भी कार्रवाई करेंगे। ये आतंकी संगठन द्वारा कहा गया था, जो लश्कर तैयबा का ही एक संगठन है जिसके द्वारा बनाया गया है, और उनकी तरफ से ये चीज़ें सामने आई थी कि उनकी तरफ से उन लोगों को धमकियां दी जा रही है जो लोग इसकी शिकायत, यानी कि जो पाकिस्तान विक्ट्री या जीत की जो सेलिब्रेशन कर रहे हैं उसकी शिकायत जो है वो पुलिस स्टेशन में कर रहे थे। उन पर भी वो कह रहे थे कि हम आपको आपके साथ आपके साथ कहीं ना कहीं ना कुछ ना कुछ आगे जाकर करेंगे। इस तरह की बातें भी सामने आई थी। हालांकि अब देखा जा रहा है कि कहीं पर भी कोई भी अगर सेलिब्रेशन की बात सामने आ रही है जो उस दिन हुई थी, और लगातार इसकी शिकायतें जो है वो नज़दीकी पुलिस स्टेशन में भी की जा रही है और एडमिनिस्ट्रेशन को भी की जा रही है, और कोई भी अगर ऐसी हरकत पाया, करता हुआ पाया गया है तो उस पर कार्रवाई की जा रही है। जिस तरह से आज अभी की बात जो है वो राजौरी की बात की जाए, जीएमसी के प्रिंसिपल ने जो करके बताई। अब देखा जाएगा और कौन से मामले जो इससे जुड़े हुए सामने आते हैं। फिलहाल दीजिए इजाज़त, दीपक भंडारी के साथ राहुल सिंह, the state sentinel के लिए नमस्कार।